Hey guys, welcome back another new video आज की वीडियो में आपको कुछ इस तरह की कलर्टाउन वाली फोटो एडिटिंग सिखाने वाला हूँ जो देखने बहुती जबर्देश दिख रही है आप इस की रिए में फोटो देख रहोंगे वो भी बीना पास्वर्ड यूज के तो आपको में एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मदस से आप इस प्रीशट को बीना पास्वर्ड यूज के डाउनलूट कर सकते हैं वो आगे आपको वीडियो में पता चल जागा इसलिए वीडियो को बिना इस्किप के पूरा देखे दोस्तों अगर आपने अभी तक हमें इस्ट्राग्राम पे फॉलो नहीं किया लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया भाई को जल्दी से फॉलो कर लिजे अगर आपको प्रिसर से रिलेड़ेट कोई भी दिक्कत आती है तो हमें इस्ट्राग्राम पे मैसेज कर सकते हैं वहाँ आपका भाई आपसे जरूर बात करता है तो अभी तक फॉलो नहीं या तो जाके जल्दी फॉलो कर लिजे अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइबर के बेल आइकन कॉल पे जरूर प्रेस कर लिजे क्योंकि इस चैनल में पर आपको इस तरकी वीडियो प्रवाइट की जाते हैं जिससे आपनी फोटो को एक किलिक के अंदर एडिट कर सकते हैं तो चलिए विड़ स्टार्ट करते हैं दोस्टो फोटो एडिट करने के लिए सबसे पहले हमें लाइट रूम एप्लिकेशन को उपन कर लेना है जैसे इस एप्लिकेशन को उपन करते हैं तो इस तरका इंटरफेस हमारे सामने देखने के लिए मिल जाता है उसके बाद हमें नीचे plus का icon दिख रहा हमें यहाँ पे click कर देना है अब यहाँ से हमारी जो phone की gallery होती है open हो जाती है उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले हमें अपने preset पे click कर देना है जिस preset को download करेंगे वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है उसके बाद यहाँ पे जिस photo को हमें edit करना है उसके click करना है नीचे add का button देख रहा हमें यहाँ पे click कर देना है उसके बाद यहाँ पे all photos का option देखे हमें यहाँ पे click कर देना है अब यहाँ पे जो हमने preset of photo ली थी हमें यहाँ देखने के लिए मिल जाती है उसकी बाद सबसे पहले हमें अपनी preset पे click कर देना है तो मैंने कर लिए preset पे click अब इस preset के हमें copy setting करनी है preset के copy setting करने के लिए उपर अथी डॉट पे click करना है नीचे एक option जाथ copy setting हमें अपर click करना है उपर tick का icon दिख रहे हमें अपर click कर देना है और जो आज हम Preset use कर रहा हो है Dark, Turmeric, Ton उसके बाद हमें ऐक बेक अपर उपर उपर क्लिक करना है अब हमें अपनी फोटो पे क्लिक करना है तो मैंने आपर ऐक कुछ फोटो लेयर किये हैं मैं कहले ताँ फोटो पे क्लिक अब इस फोटो में हमें Preset apply करना है Preset apply करने के लूपर थी डॉट पर क्लिक करना है नीचे एक option जाद पेस्ट सैटिंग है जैसी मैं पेस्ट सैटिंग में क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं कि एक क्लिक के अंदर फोटो एडिट हो जाएगी और फोटो का जो बैग्राउंड का तलर कितना जबरदर दिख रहा है पहले फोटो इस तरहाद तरह कि प्रिश्ट एड उन्ह पाद इस तरह कि बन गई है उसके बाद अपको नेक्स्ट फोटो में म करके दिखा तो पर टी डॉट पे क्लिक करना है बस आपको इक आपको पर पेज सैटिंग करना है फोटो में तो आपकी फोटो का जो बैकरोंड को तरह एक दम चेंज हो जागा रहा फोटो बहुत ही जबर्धस दिखेगी इस पोटो में देख सकते पहले फोटो इस तरह की थी preset add उनके बाद इस तरह की बन गई है उसके बाद इस photo को save करने के लिए पर share के बटन में क्लिक करना है नीचे save to device करेंगे तो photo अमरे gallery में save हो जाएगी दोस्तो इस preset को download करने के लिए आपको वीडियो के description box में जाने वहाँ पर आपको आपको प्रिसेट को download कर सकते हैं तो आपको पास्ट यूच करने के को कोई भी जरूद नहीं है बस आपको लिंक पर क्लिक करना है उस site के अंदर जाना है बस आपको इस preset को download कर लेना है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ तो प्लीज वीडियो को लाइक करके जूरूर जाएं और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर जूरूर प्लीकर चैनल करें और अगर आपने अभी तब इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए मैं बहूंगा ऐसी नेक्स्ट फोटो एडिटिंग झाल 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 झाल